Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIVclasses। इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं दिसंबर टर्म एंड एग्ज़ाम की TENTATIVE DATESHEET। तो डेट शीट आए हुए तो एक हफ़्ता हो गया, लेकिन मुझे टाइम नहीं मिला था डिस्कस करने का। तो आ, आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने देख ली होगी, क्योंकि comment आ रहे थे, तो इसका मतलब आप लोगों ने देख ली होगी। अभी हम MEC की डेट शीट डिस्कस करेंगे। इसमें आप लोगों ने अगर नहीं देखी है डेट शीट तो आप इसकी ऑफिशियल साइट पे जाके जो है डेट शीट देख सकते हैं, IGNOU की ऑफिशियल साइट पे। तो ये टेंटेटिव है कि अगर अभी इसमें चेंजेस हो सकते हैं, मान लीजिए कोई डेट जो है क्लैश करी है आपके दो एग्ज़ाम की एक ही डेट पे, तो आप उसमें भी कंडीशन है कि कौन-कौन से एग्ज़ाम के लिए आप जो है आ, बोल सकते हैं आप IGNOU अथॉरिटी को कि भाई ये दो डेट में क्लैश कर लें। मान लीजिए आपका एक फर्स्ट ईयर का सब्जेक्ट है और एक सेकंड ईयर का सब्जेक्ट है, ठीक है, मास्टर्स की बात करते हैं यहाँ, या आपका हम ग्रेजुएशन ही ले लेते हैं। तो अगर आपकी मान लीजिए अब आप सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम देने वाले हो और आपके फर्स्ट ईयर में किसी में बैक थी, तो आपका फर्स्ट ईयर का और सेकेंड ईयर का एग्ज़ाम जो है वो सेम डेट पे हो रहा है, तो वो उस केस में आप ये नहीं बोल सकते कि डेट क्लैश हो रही है। अब उस केस में आपके पास एक ही यही ऑप्शन रहेगा, या तो आप फर्स्ट ईयर के सब्जेक्ट के एग्ज़ाम दें या फिर सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम दें। MEC में लास्ट टू लास्ट ईयर ऐसा हुआ था कि दो डेट पे, मतलब एक ही डेट पे दो एग्ज़ाम आ रहे थे, 103 का और 007 का, और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की 103 में बैक थी। अब वो उन्होंने किसी स्टूडेंट ने 007 का एग्ज़ाम दिया था, किसी ने 103 का एग्ज़ाम दिया था, तो फिर आ, बाकी स्टूडेंट ने नेक्स्ट सिक्स मंथ बाद एग्ज़ाम दिया था। तो ऐसे केस में आप नहीं बोल सकते कि डेट क्लैश कर रही है। तो इसमें इंस्ट्रक्शन में IGNOU ने दे रखा है, ये मैंने आपको एग्जामिनेशन फॉर्म में भी बता दिया था। तो क्लैश ऑफ एग्ज़ाम यहाँ लिखा हुआ है, date session will not be consider in the following cases. ये चार केसेस हैं जिन केस में आप नहीं, ग्रुप 1 टू ग्रुप 6, ठीक है, ये सब्जेक्ट जो है ये लास्ट में दे रखे हैं, ठीक है, ये रहे ग्रुप 1 से ग्रुप 6 तक। तो जिनके भी जो भी सब्जेक्ट है, MEC का कोई भी सब्जेक्ट नहीं है इसमें, तो आप ये देख सकते हैं। मोस्टली इसमें जहाँ तक मुझे लगता है कि सारे ग्रेजुएशन वाले ही सब्जेक्ट हैं इसके अंदर, तो जिनके भी ये सब्जेक्ट हैं, बाकी आप देख लेना भाई, अगर किसी का मास्टर्स का भी हो, अदर प्रोग्राम के जो भी सब्सक्राइबर हैं चैनल के पे, वो आप देख सकते हैं। तो ये ग्रुप 1 और ग्रुप 6, ठीक है, इनमें अगर आपका कोई एग्ज़ाम सेम डेट पे आ रहा है तो इसमें आप नहीं बोल सकते कि आपकी जो डेट है वो क्लैश कर रही है। फिर आता वही बैकलॉग वाला, डिफरेंट ईयर वाला, जो मैंने अभी आपको बताया, फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का सेम डेट पे, डिफरेंट डिफरेंट प्रो और डिफरेंट स्पेशलाइजेशन के जो कोर्सेज हैं। तो अभी बाकी आप अपनी डेट शीट जो है वो देख सकते हैं, अगर जिसने भी नहीं देखी ऑफिशियल साइट पे जाके। अब हम डिस्कस करते हैं MEC की डेट शीट।
तो ये रही हमारी एमईसी की DATESHEET। तो फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम इस बार पहले हैं, अभी जो जून वाले एग्ज़ाम हुए थे अगस्त में, उसमें इस, फ़र्स्ट ईयर के बाद में हुए थे। तो एक भी दिन का आपको टाइम नहीं है, तो आपके जो पेपर है वो कंटिन्यूसली है, तो अभी से तैयारी में लग जाइए। जो भी वीडियोज़ अपलोड है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी अपलोड हो जाएंगे। माइक्रो का आपका छः तारीख को है, मैक्रो का सात को है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड आठ को है, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट का नौ तारीख को है, नौ दिसंबर को, और आपका इंडियन इकॉनमी का द, दस तारीख को है। आप सेकंड ईयर के भी बारह से हैं, बारह से एग्ज़ाम है। पहला आपका पब्लिक ECONOMICS है, फिर फाइने आपका MECE 07 है, फिर MEDSE 046 आपका बीस को है, ठीक है, बारह तेरह लगातार है, फिर सीधा बीस को है, बीस के बाद बाईस को है आपका जो कंपलसरी सब्जेक्ट है, फिर वन ज़ीरो नाइन तेईस को है, ठीक है, लगातार है, फिर फिर चौबीस को जिनका भी ऑप्शनल सब्जेक्ट है ये इकोनोमेट्रिक्स, फिर एक्चुरियल का छब्बीस को है, MECE 04 और MEGSC same date पे है, GSC 09 जो है वो आपका मॉर्निंग में है और MECE 04 आपका इवनिंग में है, ठीक है, दोनों सत्ताईस तारीख को आई हैं आपके exam. MWG 011 अट्ठाईस दिसंबर को है, तो लास्ट जो आपके हैं वो अट्ठाईस दिसंबर को एग्ज़ाम जो है ओवर होंगे। होप सेम डेट पे ही जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट हो जाए, तो आप लोग तैयारी कर लीजिए। और ये जो मंथ है तो फेस्टिवल्स में ही जाएगा, तो इसलिए अपनी जो प्रिपरेशन है वो स्टार्ट कर दो। तो नवंबर ही रहेगा आपके पास पढ़ने के लिए अच्छे से, क्योंकि अगर दिसंबर में ही एग्ज़ाम कंडक्ट होते हैं तो इसलिए पढ़ना स्टार्ट कर दो। अभी जो भी वीडियोज़ अपलोड हैं वो वो क्वेश्चंस हैं जो काफ़ी बार रिपीट हुए हैं एग्ज़ाम के अंदर। बाकी आपको नए टॉपिक्स भी जल्द ही चैनल पे मिलेंगे। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स से ज़रूर शेयर कर देना। Thank you.